जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार The logical Science में। मैं हूं आलोक सिंह आतिश और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं youth science chapter wise MCQ discussion में केमिस्ट्री सेक्शन में पीरियोडिक टेबल के पहले क्लास की। जी हाँ दोस्तों, आप सबों का बहुत ही ज़्यादा डिमांड था कि गुरुजी केमिकल रिएक्शन के बाद पीरियोडिक टेबल करा दो, तो लीजिए आज से हम लोग periodic table mcq की शुरुआत कर रहे हैं। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि पीरियोडिक टेबल से संबंधित एमसीक्यू जो हम लोग करेंगे वो क्या होगा, हमारा टॉपिक वाइज होगा, यानी कि आपके पीरियोडिक टेबल में जो जो टॉपिक पढ़ना होता है उसी टॉपिक के हिसाब से हम लोग एमसीक्यू भी करेंगे, ताकि आपका जो कंसेप्ट है वो पूरी तरह से क्लियर हो पाए। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि आज के इस सेशन का जो भी क्वेश्चन है उसका PDF आपको कहाँ मिलेगा, ये हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से जाकर के ले सकते हैं। साथ ही अगर आप भी चाहते हैं बायो को बिल्कुल ही बेसिक लेवल से हाई लेवल तक करना, और वो भी ग्रुप डी और एनटीपीसी एग्जाम से पहले, तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ इस अर्जुना बायो बैच में। दोस्तों इस कोर्स से संबंधित किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। बहरहाल आइए अपने सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं एग्जाम रेलेवेंट क्या कुछ सीख पाते हैं। दोस्तों पीरियोडिक टेबल के एमसीक्यू पे सीधे जाने से पहले हम लोग ये डिस्कस कर लेते हैं कि हमको पीरियोडिक टेबल में कौन-कौन सा टॉपिक पढ़ना होता है और हम लोग किस-किस टॉपिक के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो ध्यान में रखिएगा कि आपका जो पहला टॉपिक होता है वो कौन सा होता है, तो डॉबरेनर का तिर्यक नियम होता है। कौन सा होता है? डॉबरेनर का तिर्यक नियम होता है, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, dobreiner triad रूल भी कहते हैं। और आपका दूसरा टॉपिक कौन सा होता है, तो दूसरा टॉपिक होता है न्यूलैंड का अष्टक नियम। दूसरा होता है आपका न्यूलैंड का अष्टक नियम, जिसको हम लोग न्यूलैंड का ऑक्टेव रूल कहते हैं इंग्लिश में, या ऑक्टेव रूल ऑफ न्यूलैंड कहते हैं। साथ ही आपका तीसरा टॉपिक होता है मेंडलीफ आवर्त सारणी, यानी कि मेंडलीफ ने जो आवर्त सारणी बनाया था उसके बारे में भी हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपका तीसरा टॉपिक हो जाता है मेंडलीफ पीरियोडिक टेबल। और आपका चौथा टॉपिक हो जाता है आधुनिक आवर्त सारणी, यानी कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। चौथा आपका टॉपिक कौन सा हो जाता है, आधुनिक आवर्त सारणी, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। और ध्यान में रखिएगा बहुत ही छोटा सा बात कि आधुनिक आवर्त सारणी किसने बनाया था, मोस्ले ने बनाया था, इसलिए आधुनिक आवर्त सारणी को मोस्ले का आवर्त सारणी भी कहा जाता है। तो आप ये चीज़ भी ध्यान में रखेंगे। यहाँ पे मैं लिख ही देता हूँ, इसी को क्या बोला जाता है, मोस्ले का आवर्त सारणी भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, मोस्ले का आवर्त सारणी बोला जाता है। साथ ही आपका जो अगला टॉपिक होता है वो क्या है, तो वो होता है सर आवर्त सारणी की विशेषता। आवर्त सारणी की विशेषता, आवर्त सारणी की विशेषता, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, इसको हम लोग इंग्लिश में प्रॉपर्टीज ऑफ पीरियोडिक टेबल कहते हैं।
और आपके पिछले ग्रुप डी एग्जाम में जो पीरियोडिक टेबल से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं उसमें आपका ये सारा का सारा टॉपिक इंक्लूडेड है, यानी कि इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं। हम लोग क्या करेंगे तो पहले इन सभी टॉपिक के कुछ बेसिक और इंपॉर्टेंट पॉइंट को समझेंगे कि जैसे अगर हम डॉबरेनर तिर्यक नियम की बात करेंगे तो पहले ये समझने का कोशिश करेंगे कि ये डॉबरेनर तिर्यक नियम होता क्या है, ये किस किस तत्वों पे लागू होता है और इसका इंपॉर्टेंस क्या होता है, फिर इससे संबंधित क्वेश्चन करेंगे। और इसी तरह से हम लोग एक एक जितने भी आपका टॉपिक यहाँ पे नजर आ रहा है उन सभी टॉपिक का करेंगे। इससे क्या होगा कि आपका जो पीरियोडिक टेबल का कंसेप्ट है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो आइए हम लोग पहले डिस्कस कर लेते हैं डॉबरेनर के तिर्यक नियम से। लेकिन उससे पहले अगर आप टॉपिक को नोट डाउन करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके इन टॉपिक को नोट डाउन कर सकते हैं। मेरे मित्र, जब हम लोग आवर्त सारणी में डॉबरेनर के तिर्यक नियम की बात करते हैं तो हम सबों के मन में सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि गुरुजी आवर्त सारणी क्या होता है, पीरियोडिक टेबल क्या होता है। तो मेरे मित्र बड़ा ही सरल शब्दों में याद रखेंगे, जिस तरह हम सभी कहते हैं कि गुरुजी हमारे इस अर्थ पे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं और सारे ऑर्गेनिज्म का प्रॉपर्टीज एक साथ याद रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो बायोलॉजी में वैज्ञानिकों ने क्या करा है कि सभी ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग ग्रुप में बांट दिया है। तो जब भी हम लोगों को किसी एक पार्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के गुण के बारे में जानकारी चाहिए होता है, हम लोग क्या करते हैं कि वो ऑर्गेनिज्म जिस ग्रुप से होता है उसका पता लगा लेते हैं और फिर उस ग्रुप का हम लोग अध्ययन कर लेते हैं। फिर हमको पता चल जाता है कि जो पार्टिकुलर ऑर्गेनिज्म जिसके बारे में हमको प्रॉपर्टीज जानना है उसका प्रॉपर्टीज, उसका गुण क्या सब है। ठीक उसी तरह जब आप केमिस्ट्री में आते हैं तो केमिस्ट्री में आपके पास टोटल 118 एलिमेंट है, 118 एलिमेंट है और इन सभी एलिमेंट का जो प्रॉपर्टीज होता है वो क्या होता है, अलग-अलग होता है और सारे एलिमेंट का प्रॉपर्टीज एक साथ याद रखना या पढ़ना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। तो वैज्ञानिकों ने इसको भी क्या करा है, तो वैज्ञानिकों ने इसको भी आवर्त और समूह में बांट दिया है। वैज्ञानिकों ने इसको क्या करा है, आवर्त और समूह में बांट दिया है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पीरियोडिक टेबल कहते हैं या फिर आवर्त सारणी कहते हैं। तो आपके दोनों क्वेश्चन का जवाब यहीं पे मिल जाता है कि आवर्त सारणी हम लोग किसको बोलेंगे, तो सरल शब्दों में कहेंगे जब तत्वों को आवर्त और समूह के रूप में वर्गीकृत किया जाता है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आवर्त सारणी कहते हैं। आवर्त सारणी क्यों पढ़ते हैं, तो आप सभी कहेंगे सरल शब्दों में कि 118 तत्वों के गुणों को आसानी से समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, आवर्त सारणी पढ़ते हैं, यानी कि पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं। अब आप कहेंगे कि सर ये बताओ कि पीरियोडिक टेबल को बनाया किसने, तो मैं आप सबों से कहना चाहूंगा कि पीरियोडिक टेबल को बनाने में किसी एक वैज्ञानिक का योगदान नहीं रहा है, बहुत सारे वैज्ञानिकों ने अपने अपने स्तर से योगदान दिया है। और अगर आप बात करें पीरियोडिक टेबल बनाने के प्रारंभिक प्रयास की, यानी कि डॉबरेनर से पहले के प्रयास की, अगर आप किसकी बात करें आवर्त सारणी बनाने के प्रारंभिक प्रयास की, तो आप उस स्थिति में कौन-कौन से वैज्ञानिक का नाम ले सकते हैं, तो ध्यान में रखेंगे कि जो प्रारंभिक प्रयास रहा था आवर्त सारणी बनाने का, उसमें प्रमुख योगदान लववाजे का था, साथ ही साथ किसका था, तो लोथर मेयर नामक वैज्ञानिक का था। किसका था, तो लोथर मेयर नामक वैज्ञानिक का था। और साथ ही साथ और कौन वैज्ञानिक थे, तो डूमा नामक वैज्ञानिक थे। ध्यान में रखिएगा कि प्रारंभिक प्रयास जो था उसमें तत्वों को धातु और अधातु के रूप में भी वर्गीकृत किया गया था, जो कि लववाजे के द्वारा किया गया था। लेकिन वो क्या हुआ सर, सफल नहीं हो पाया, यानी कि चल नहीं पाया, तब उसको भी क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। फिर उसका जो अगला प्रयास था लोथर मेयर का था, इन्होंने क्या करा था, तो आयतन और परमाणु भार के हिसाब से वक्र बनाया था, लेकिन ये भी ज्यादा सटीक नहीं हो पाया और ये भी क्या हो चुके थे, फेल हो गए थे। फिर डुमा ने क्या बनाया था, तो सममूलक श्रेणी बनाया था, जो कि पूरी तरह से क्या हो गया था, तो सर फेल हो गया था। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि तत्वों के आवर्ती वर्गीकरण में जो प्रारंभिक प्रयास था, यानी कि पहला प्रयास था, उसमें कौन कौन से वैज्ञानिक थे, तो लववाजे थे, लोथर मेयर थे और डुमा नामक वैज्ञानिक थे। और इन्होंने क्या करा था, तो अपने अपने हिसाब से तत्वों को वर्गीकृत किया था। ध्यान में रखिएगा, लववाजे ने धातु और अधातु के रूप में बांटा था, जबकि लोथर मेयर नामक वैज्ञानिक ने क्या करा था, तो ये आयतन और परमाणु भार का वक्र बनाया था, और डुमा ने क्या दिया था, तो सममूलक श्रेणी दिया था। जब ये सारी चीजें फेल हो चुकी थी तब आपका कौन आए थे, तो तब आए थे आपका डॉबरेनर नामक वैज्ञानिक। कौन आए थे, डॉबरेनर नामक वैज्ञानिक आए थे। और ध्यान में रखिएगा, अगर आपसे कोई ये पूछ दे कि डॉबरेनर कहाँ के वैज्ञानिक थे, तो आप सभी ध्यान में रखेंगे कि डॉबरेनर जर्मनी के वैज्ञानिक थे। कहाँ के वैज्ञानिक थे, जर्मनी के वैज्ञानिक थे। और साथ ही ध्यान में रखिएगा कि जब डॉबरेनर आए तो इन्होंने 1817 में एक एक्सपेरिमेंट करा और ये भी तत्वों के गुणों का ही अध्ययन करने में लगे हुए थे। तो इन्होंने क्या बताया कि हमारे पास कुछ ऐसे तत्व हैं जिसको अगर तीन तीन के ग्रुप में सजाया जाए तो जो बीच वाले तत्व का परमाणु द्रव्यमान होगा वो किनारे के दोनों ही तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा। यानी कि जब ये सब फेल हो चुके थे तब आपका कौन आया था, तो गुरुजी डॉबरेनर नामक वैज्ञानिक आया था, जो कहाँ के थे, जर्मनी के थे। और इन्होंने 1817 में क्या बताया, तो इन्होंने 1817 में बताया कि अगर तत्वों को उसके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में क्या किया जाए, तीन तीन करके ग्रुप बनाया जाए, तो बीच वाले तत्व का जो परमाणु द्रव्यमान होगा वो किनारे के दोनों ही तत्व के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा। और इन्होंने इसको क्या बताया, ये हमारा ट्राइड रूल है, यानी कि तिर्यक नियम है। आप कहेंगे कि सर हम इसको समझ नहीं पाए, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि डॉबरेनर के अनुसार हमारे पास टोटल कितने तत्व हैं, तीन तत्व हैं। उसका हम लोग नाम दे देते हैं ए, बी और सी। इस तीनों को हमने क्या करा, तो बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजा दिया। अब डॉबरेनर के अनुसार इसमें क्या कहा गया कि ये जो हमारा बीच वाला तत्व बी है, इसका जो परमाणु द्रव्यमान होगा वो किनारे के दोनों तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा। इसका मतलब ये हुआ कि आप यहाँ पे ये कह सकते हैं कि गुरुजी डॉबरेनर के अनुसार बी का जो परमाणु द्रव्यमान होगा, डॉबरेनर के अनुसार बी का जो परमाणु द्रव्यमान होगा वो किनारे के दोनों तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा। यानी कि A plus C by two होगा। क्या होगा? A plus C by two होगा। और यही क्या था? डॉबरेनर का ट्राइड रूल था, यानी कि डॉबरेनर का तिर्यक नियम था। आप कहेंगे कि गुरुजी ऑरली तो हम इसको समझ पा रहे हैं, लेकिन अगर हमको इसको लिखना होगा तो क्या लिखेंगे? मेरे मित्र आसान शब्दों में लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? तो आप सभी ध्यान में रखेंगे कि तत्वों के उसके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में तीन तीन का समूह बनाया जाए तो प्रत्येक समूह के बीच के तत्व का परमाणु द्रव्यमान किनारे के तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा। और ये नियम किसका है? आप कहेंगे कि गुरुजी डॉबरेनर का है, और इसी को क्या बोला जाता है? तो इसी को तिर्यक नियम बोला जाता है, यानी कि इसी को इंग्लिश में क्या कहा जाता है? तो गुरुजी ट्राइड रूल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ट्राइड रूल कहा जाता है। तो अगर आपको इतना सारा चीज़ आपके माइंड में ना रहे तो कोई दिक्कत नहीं है और आपको परेशान होने की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ इतना समझ लेना है कि डॉबरेनर बाबा ने क्या करा था, तो गुरुजी इन्होंने तीन तत्वों को उसके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजाया था। तो आप सभी अपने माइंड में इस चीज़ को छाप लेंगे कि वो तीन तत्व हमारा ए था, बी था और सी था। और डॉबरेनर के नियम के अनुसार क्या होगा, यहाँ पे जो बी तत्व का परमाणु द्रव्यमान होगा वो किनारे के दोनों तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा, यानी कि B equal to A plus C by two. A क्या है? तो आपका इस तत्व का परमाणु द्रव्यमान, और सी क्या है? तो गुरुजी इस तत्व का परमाणु द्रव्यमान, दोनों को जोड़ करके दो से डिवाइड कर देंगे तो क्या निकल जाएगा? अर्थमेटिक मीन निकल जाएगा, जो कि क्या होगा? तो गुरुजी बीच वाले तत्व का परमाणु द्रव्यमान होगा। तो आप इसको इस तरह से भी याद रख सकते हैं या फिर आप इसको इस तरह से भी याद रख सकते हैं। लेकिन सबसे अहम चीज आप सभी ध्यान में रखेंगे, आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे जो डॉबरेनर ने अपना नियम दिया है उसमें ये किस चीज को शामिल करा है, तत्व के किस चीज को शामिल करा है, परमाणु संख्या या परमाणु भार को। आप सभी कहेंगे कि गुरुजी यहाँ पे तो इन्होंने परमाणु द्रव्यमान का जिक्र करा है, यानी कि डॉबरेनर का जो तिर्यक नियम था वो किस चीज पे आधारित था? तो आप कहेंगे गुरुजी डॉबरेनर का जो तिर्यक नियम था वो परमाणु भार किस पे आधारित था, परमाणु भार यानी कि परमाणु द्रव्यमान पे आधारित था। किस पे आधारित था? परमाणु द्रव्यमान पे आधारित था। आप कहेंगे कि चलो सर इसको तो हमने समझ लिया, लेकिन ये बताओ कि डॉबरेनर के समय में वो तीन तत्व कौन कौन सा था? तो मेरे मित्र ध्यान में रखिएगा कि डॉबरेनर ने जिस समय ये अपना ट्राइड रूल दिया था उस वक्त इन्होंने तीन ग्रुप का खोज करा था, और वो तीन ग्रुप कौन कौन सा था? तो गुरुजी वो तीन ग्रुप था, पहला ग्रुप था आपका लिथियम का, फिर इसमें सोडियम भी था और साथ ही साथ क्या था, पोटेशियम था। तो ये उसका क्या था, पहला ग्रुप था। दूसरा ग्रुप इसका क्या था, तो दूसरा ग्रुप था कैल्शियम का, एस्ट्रोनिटम का और साथ ही साथ बेरियम का। और इसका तीसरा ग्रुप क्या था, तो तीसरा ग्रुप था इसका क्लोरीन का, फिर ब्रोमीन का और आयोडीन का। ये तीनों ग्रुप क्या कहलाते हैं, तो ये तीनों ग्रुप आपका डॉबरेनर का ट्राइड कहलाता है, यानी कि डॉबरेनर का त्रियक कहलाता है।
और अगर आप इस रूल के हिसाब से यहाँ पे कैलकुलेट करना चाहेंगे तो आप सभी क्या देखेंगे कि ये जो आपका बीच वाला तत्व है इसका जो परमाणु द्रव्यमान है वो किनारे के दोनों तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत है। जैसे कि एज अ एग्जांपल अगर आप यहाँ पे समझने का कोशिश करेंगे तो आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी लिथियम का जो एटॉमिक मास होता है वो कितना होता है, आप कहते हैं कि सात होता है। कितना होता है? सात होता है। साथ ही जो पोटेशियम का एटॉमिक मास होता है कितना होता है? उनचालीस होता है। कितना होता है? उनचालीस होता है। और आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी सोडियम का एटॉमिक मास तेईस होता है। कितना होता है? तेईस होता है। डोबरेनर का त्रिएक नियम क्या कहता है कि तत्वों को उसके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में तीन तीन का समूह बनाया जाए तो प्रत्येक समूह के बीच के तत्व का परमाणु द्रव्यमान किनारे के तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं कि लिथियम, सोडियम और पोटेशियम तत्वों को यहाँ पे बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजा दिए हैं। देखिए यहाँ पे कि सबसे कम आपका इसका परमाणु द्रव्यमान है, इससे ज्यादा इसका है और फिर इससे ज्यादा इसका है। ये आपका क्या हो गया? बढ़ता हुआ परमाणु द्रव्यमान हो गया। हम लोग क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे जो सोडियम का परमाणु द्रव्यमान तेईस लिखा है, ये चेक करते हैं कि किनारे के दोनों तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होता है या नहीं। आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी अगर लिथियम के एटॉमिक मास को जोड़ा जाए किसके साथ, पोटेशियम के मास के साथ, तो हम लोग कहेंगे कि सात प्लस उनचालीस हो जाएगा, औसत निकालना है तो बटा दो कर देंगे, ये क्या हो जाएगा तो गुरुजी छियालीस बटा दो हो जाएगा और ये कितना आ जाएगा तेईस। और आप क्या कहते हैं कि गुरुजी सोडियम का जो एटॉमिक मास होता है वो कितना होता है, तेईस होता है। लेकिन ध्यान में रखिएगा कि जो ये डोबरेनर का ट्राइड नियम था ये सिर्फ और सिर्फ इतना ही तत्व के लिए क्या था, सक्सेस हो पाया था, बाकी के तत्वों के लिए ये क्या हो जा रहा था, फेल हो जा रहा था, इसीलिए इसको भी क्या कर दिया गया था, डिक्लाइन कर दिया गया था। लेकिन सवाल ये है कि गुरुजी डिक्लाइन तो कर दिया गया था, लेकिन हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो हमको तो इसको पढ़ना पड़ेगा, और हमने इसको अच्छे से समझ भी लिया, ये एग्जाम्पल भी हमारे माइंड में है। लेकिन अगर हमसे हमारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि डोबरेनर के त्रिएक नियम में पहला तत्व तो कैल्शियम है और दूसरा तत्व तो बेरियम है, तो बीच वाला तत्व क्या होगा, तो हम लोग तो फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। यानी कि सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि डोबरेनर का जो ये त्रिएक के तत्व हैं इसको याद कैसे रखा जाए। मेरे मित्र आसानी से याद रख सकते हैं, आपको परेशान नहीं होना है। बस आपको क्या याद रखना है, तो आपको याद रखना है लीना के, थोड़ा सा यहाँ पे आप व्हाट्सएप वाला जो स्पेलिंग आप लोग लिखते हैं व्हाट्सएप पे उस तरह से इसको प्रोनाउंसिएट कीजिए। क्या पढ़ेंगे, तो हम लोग इसको लीना के पढ़ सकते हैं। क्या पढ़ सकते हैं, लीना के पढ़ सकते हैं। तो ध्यान में रख लीजिएगा कि डोबरेनर का जो पहला ट्राइड था वो क्या था, तो गुरुजी पहले ट्राइड में लिथियम था और फिर क्या था, सोडियम था और फिर क्या था, पोटेशियम था। अब सवाल आती है कि गुरुजी ये दूसरा वाला ट्राइड कैसे याद होगा, तो बड़ा ही आसानी से याद हो जाएगा। आपको क्या याद रखना है, कैसर बा। क्या याद रखना है, कैसर बा।
ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे जो आपका क्या है, इससे आप क्या याद रखेंगे, कैल्शियम याद रखेंगे। कैसे आप क्या याद रखेंगे, चलिए यहाँ पे आपका नीचे आ जाता है तो कोई बात नहीं है, इसको हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे लिख लेते हैं। दूसरे ग्रुप के लिए यहाँ पे मैं एरो लगा देता हूँ। इसके लिए आपको क्या याद रखना है, केसरबा। क्या याद रखना है, केसरबा। ध्यान दीजिएगा कि इस के से आप क्या याद रखेंगे, कैल्शियम याद रखेंगे। और सर यहाँ पे लगा हुआ है तो यहाँ पे भी देख रहे हैं कि सर एस आर हो जाता है, यानी कि एस आर किसका सिंबल होता है, आप कहेंगे एस्ट्रोनीटम का सिंबल होता है। किसका सिंबल होता है, एस्ट्रोनीटम का सिंबल होता है। और बा यहाँ पे आप कहेंगे कि गुरुजी अगर इसका व्हाट्सएप प्रोनाउंसिएशन करेंगे, यानी कि व्हाट्सएप पे जैसे हम लोग मैसेज भेजते हैं का बा का हलवा, तो ये आपका बा जब हो जाएगा तो आप कहेंगे कि केमिस्ट्री में तो ये सिंबल बेरियम का होता है, तो आपका जो डोबरेनर का दूसरा ट्राइड है वो भी याद हो जाएगा। कैसे, केसरबा। आप कहेंगे कि गुरुजी तीसरा कैसे याद रहेगा, यहाँ पे देखिए क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन है। आप क्या कहेंगे कि गुरुजी अगर हम लोग यहाँ पे इसको ऐसे पढ़ें, चल ब्रो आयोडीन लाने, ऐसे पढ़ें इसको कैसे, चल ब्रो आयोडीन लाने, तो हमको ये त्रियक भी याद रह जाएगा। अब आप क्या कहेंगे कि गुरुजी यहाँ पे जो चल है इससे हमको क्या याद रखना होगा, क्लोरीन याद रख लेना होगा। क्या याद रख लेना होगा, क्लोरीन। और ब्रो से आप क्या याद रखेंगे, ब्रोमीन याद रखेंगे, और आयोडीन तो आपको याद ही रहेगा। अब आप कहेंगे कि गुरुजी ये तीनों एक साथ कैसे याद रहेगा, आसानी से। जब भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि डोबरेनर का त्रियक तत्व कौन कौन सा है, तो आप सभी के माइंड में क्या आना चाहिए, आप सभी के माइंड में आना चाहिए कि लीना के केसरबा चल ब्रो आयोडीन लाने। क्या याद रहना चाहिए, लीना के केसरबा चल ब्रो आयोडीन लाने। लीना के तो एल आई आपका क्या हो जाएगा, तो गुरुजी लिथियम हो जाएगा। ना, ना से आप क्या याद रखेंगे, तो जो एन ए होता है ये किसका सिंबल होता है, आप कहेंगे सोडियम का। क्यों, क्योंकि इसका लेटिन नेम नाइट्रियम होता है। तो ली से आपको लिथियम याद रह गया और ना से आपको सोडियम याद रह जाएगा। और के, तो के से आप क्या कहेंगे कि गुरुजी के जो है वो पोटेशियम का सिंबल होता है, हमको यहाँ पे पोटेशियम याद रह जाएगा। ध्यान दीजिएगा। अगला है केसरबा, तो केसरबा में के से आप कैल्शियम, तो पहला आपका कैल्शियम हो जाएगा। सर से आप एस्ट्रोनिटम याद रखेंगे और साथ ही बा से आप क्या याद रखेंगे, बेरियम। और चल ब्रो आयोडीन लाने, तो चल यानी कि क्लोरीन, ब्रो यानी कि ब्रोमीन, और आयोडीन का मतलब क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे गुरुजी आयोडीन ही हो गया। तो आपको सिंपल सा ट्रिक याद रखना है डोबरेनर के ट्राइड को याद रखने के लिए, लीना के केसरबा चल ब्रो आयोडीन लाने, आपका ये चीज याद रह जाएगा। मेरे मित्र डोबरेनर के त्रियक नियम में जो आपको पढ़ना होता है और जो कंसेप्ट लेना होता है वो सिर्फ और सिर्फ इतना ही होता है। सिर्फ और सिर्फ ये समझना होता है कि डोबरेनर का त्रियक नियम क्या कहता है और डोबरेनर का त्रियक नियम किस चीज पे आधारित है, और साथ ही साथ डोबरेनर के ट्राइड कौन कौन से हैं। और अगर आपको इतना सारा चीज याद है तो मेरे ख्याल से डोबरेनर त्रियक नियम से संबंधित जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप उसका जवाब आसानी से दे सकते हैं। साथ ही साथ आप सभी ये भी ध्यान में रखना कि डोबरेनर ने अपना त्रियक नियम कब दिया था, तो मैंने आपको अभी जस्ट बताया भी है, आप सभी याद रखेंगे 1817 में दिया था। कब दिया था? 1817 में दिया था। साथ ही आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि डोबरेनर ने उत्प्रेरक के रूप में सबसे पहले किस तत्व पे अपना अवलोकन किया था, रिसर्च किया था। तो हमेशा ध्यान में रखेंगे कि जहां भी डोबरेनर और उत्प्रेरक की बात की जाएगी तो आप किस तत्व का नाम लेंगे, पीटी यानी कि प्लेटिनम का नाम लेंगे। किसका नाम लेंगे? प्लेटिनम का नाम लेंगे। और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया है, ग्रुप डी एग्जाम में ही पूछा गया था कि डोबरेनर ने उत्प्रेरक के रूप में सबसे पहले किस तत्व पे अपना रिसर्च करा था, अपना अवलोकन करा था। आप कहेंगे प्लेटिनम पे अपना रिसर्च करा था और अपना अवलोकन करा था। आप कहेंगे कि गुरुजी चलो इसको भी हमने समझ लिया, लेकिन ये बताओ कि डोबरेनर के त्रियक नियम से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाते हैं। तो आइए अब हम लोग क्वेश्चन की चर्चा कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप नोट डाउन करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके इन सभी चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन है आज के इस सेशन का, क्वेश्चन नंबर वन, बड़ा ही हलवा सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि डोबरेनर ने तीन तत्वों के समूह की पहचान कर उन्हें क्या नाम दिया। आपका ऑप्शन दिया हुआ है ट्राइड, दूसरा ऑप्शन है थ्राइस, तीसरा ऑप्शन है टेट्राइड, चौथा ऑप्शन है ट्रिटियम। बताइए ना बनेगा? आप सभी कहेंगे कि गुरुजी अभी जस्ट आपने बताया है कि डोबरेनर ने क्या करा था, तो तीन तीन तत्वों का समूह बनाया था। जैसे कि डोबरेनर के अगर हम ट्राइड की बात करें तो आपका पहला ट्राइड कौन कौन सा था, तो लीना के था, यानी कि लिथियम, सोडियम और पोटेशियम था। तो ये जो आपका तीन तीन तत्वों का समूह था इसको डोबरेनर ने क्या बोला था, तो गुरुजी इसको डोबरेनर ने त्रियक बोला था, जिसको इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, ट्राइड कहते हैं। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आप सभी कहेंगे सर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मेरे मित्र अगर आपके पास कंसेप्ट रहता है तो मेरे ख्याल से periodic table से संबंधित जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका जवाब आप आसानी से दे सकते हैं। बहरहाल चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, बड़ा ही हलवा सा सवाल ये भी आपसे पूछा जा रहा है कि जब तत्वों को परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो बीच वाले तत्व का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भारों का लगभग औसत होता है, इस नियम को जाना जाता है। बताइए ना बनेगा? आसानी से बन जाएगा। आप सभी कहेंगे कि गुरुजी अभी जस्ट हम सबों ने पढ़ा है कि जब तत्वों को उसके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में तीन तीन करके ग्रुप में सजाया जाता है तब जो बीच वाले तत्व का परमाणु द्रव्यमान होता है वो किनारे के दोनों तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होता है, और इसी नियम को हम लोग क्या कहते हैं, डोबरेनर का त्रियक नियम कहते हैं। आपके क्वेश्चन में ऑप्शन क्या दिया हुआ है, पहला ऑप्शन दिया हुआ है मेंडलीफ के नियम के रूप में, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। आपका दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है न्यूटन का नियम, आप कहेंगे सर बिल्कुल नहीं। तीसरा ऑप्शन है न्यूलैंड का अष्टक नियम, आप कहेंगे गुरुजी ये भी नहीं होगा। चौथा ऑप्शन है डोबरेनर के त्रिक नियम, आप क्या कहेंगे सर हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मेरे मित्र आप सबों के मन में चल रहा होगा कि गुरुजी हमारे पहले ऑप्शन में दिया हुआ है मेंडलीफ के नियम, तो क्या मेंडलीफ ने भी आवर्त सारणी के लिए कोई नियम दिया था? बिल्कुल सर, और ध्यान में रखेंगे कि मेंडलीफ का आवर्त सारणी नियम क्या था, तो मेंडलीफ का जो आवर्त सारणी का नियम था मेंडलीफ का जो आवर्त सारणी का नियम था या मेंडलीफ का जो आवर्त नियम था वो भी किस पे आधारित था? आप याद रखेंगे कि वो भी परमाणु द्रव्यमान पे ही आधारित था। किस पे आधारित था? परमाणु द्रव्यमान पर ही आधारित था। और इन्होंने क्या बोला था कि तत्वों का भौतिक और रासायनिक गुण उसके परमाणु द्रव्यमान का आवर्त फलन होता है। मेंडलीफ ने अपने आवर्त नियम में क्या बताया था? तो मेंडलीफ ने अपने आवर्त नियम में बताया था कि तत्वों का जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज होता है वो तत्वों के एटॉमिक मास यानी कि परमाणु द्रव्यमान का आवर्त फलन होता है। और इसी को हम लोग क्या कहते हैं? मेंडलीफ का आवर्त नियम कहते हैं। आप कहेंगे कि गुरुजी हमारे ऑप्शन में न्यूटन का नियम दिया हुआ है, तो कहने की कोई जरूरत नहीं है, आप सभी समझ रहे होंगे कि न्यूटन ने गति के लिए कितने नियम दिए थे? तीन नियम दिए थे, जिसको हम लोग Newton first law of motion कहते हैं, Newton second law of motion कहते हैं और Newton third law of motion कहते हैं। आप कहेंगे कि गुरुजी हमारे तीसरे ऑप्शन में न्यूलैंड का अष्टक नियम भी है, तो क्या ये भी आवर्त सारणी से ही संबंधित है? बिल्कुल सर। तो ध्यान में रखिएगा कि न्यूलैंड ने अपने अष्टक नियम में क्या बताया था? तो न्यूलैंड ने अपने अष्टक नियम में बताया था कि अगर तत्वों को उसके बढ़ते परमाणु द्रव्यमान के क्रम में एक से लेकर के आठ तक सजाया जाए तो प्रत्येक पहला तत्व का जो गुण होगा वो आठवें तत्व के गुण के समान होगा। हमेशा ध्यान में रखेंगे कि न्यूलैंड का जो अष्टक नियम था वो भी किसके लिए था? आवर्त सारणी के लिए ही था, यानी कि पीरियोडिक टेबल के लिए ही था। और न्यूलैंड का जो अष्टक नियम था वो भी किस पे आधारित था? आप कहेंगे कि गुरुजी परमाणु द्रव्यमान पे आधारित था। क्यों? क्योंकि इन्होंने बताया था कि अगर तत्वों को उसके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में एक से लेकर के आठ तक सजाया जाए तो प्रत्येक पहले तत्व का गुण क्या होगा? आठवें तत्व के गुण के समान होगा, या फिर प्रत्येक आठवें तत्व का जो गुण होगा वो पहले तत्व के गुण के क्या होगा? समान होगा। और ये किसका नियम था? तो गुरुजी न्यूलैंड का था। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, बड़ा ही हलवा सा सवाल ये भी आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा डॉबरेनर त्रिक का तीसरा सदस्य है जिसमें लिथियम और सोडियम भी शामिल होते हैं। ऑप्शन दिया हुआ है पोटेशियम, दूसरा ऑप्शन है बोरॉन, तीसरा ऑप्शन है बेरियम, चौथा ऑप्शन है हाइड्रोजन। आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि आपके इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन का जो तत्व है वो डॉबरेनर त्रिक का तीसरा सदस्य है जिसमें लिथियम और सोडियम होता है। आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी अगर हम लोग डॉबरेनर के पहले ट्राइड की बात करते हैं, डॉबरेनर के पहले त्रियक की बात करते हैं, तो हम लोग क्या कहते हैं कि सर अभी जस्ट आपने बताया है कि इसके लिए हमको ट्रिक याद रखना है लीना के, तो यहाँ पे जो लीना है तो एल आई से क्या हो जाएगा? तो गुरुजी लिथियम हो जाएगा। ये जो ना है इसको हम लोग व्हाट्सएप प्रोनाउंसिएशन कैसे करेंगे? तो एन ए से करेंगे। और ये किसका सिंबल होता है? आप कहते हैं कि गुरुजी सोडियम का सिंबल होता है। और ये जो आपका के है इसके लिए अगर आप सीधे के भी लिख देंगे तो चल जाएगा। ये किसका सिंबल होता है? आप कहेंगे कि गुरुजी पोटेशियम का सिंबल होता है। किसका सिंबल होता है? पोटेशियम का सिंबल होता है। तो आप सभी क्या कहते हैं कि डॉबरेनर के पहले ट्राइड में लिथियम, सोडियम और पोटेशियम रहता है। कौन रहता है? लिथियम, सोडियम और पोटेशियम रहता है। क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा डॉबरेनर त्रिक का तीसरा सदस्य है जिसमें लिथियम और सोडियम भी शामिल होते हैं। आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी लिथियम, सोडियम और पोटेशियम डॉबरेनर का पहला ट्राइड है, तो हम कह सकते हैं कि हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा?
ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि पोटेशियम हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, बड़ा ही हलवा सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित ट्राइड में से कौन सा एक डोबरेनर ट्राइड का प्रतिनिधित्व करता है। आपका पहला ऑप्शन दिया हुआ है लिथियम सोडियम पोटेशियम, दूसरा ऑप्शन है लिथियम कैल्शियम क्लोरीन, तीसरा ऑप्शन है सोडियम एस्टोनिटम ब्रोमीन और आपका चौथा ऑप्शन है लिथियम पोटेशियम सोडियम। क्या होगा इसका आंसर? आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि आपके चारों ऑप्शन में से कौन सा एक डोबरेनर ट्राइड का प्रतिनिधित्व करता है। और मेरे मित्र, मैंने आपको इतना कंसेप्ट दिया है कि मैं ये कह सकता हूं कि आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल ही आसानी से दे सकते हैं। और इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी के ऊपर छोड़ता हूं। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा आप सभी नीचे कमेंट करके जरूर बताएंगे, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। बहरहाल चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, बड़ा ही हलवा सा सवाल ये भी आपसे पूछा जा रहा है कि डोबरेनर ने उत्प्रेरक के रूप में डैश पर पहला अवलोकन किया। ऑप्शन दिया हुआ है ए यू, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सोना कहते हैं। दूसरा है आपका ऑप्शन एन आई, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, निकेल। तीसरा है आपका ऑप्शन पी टी, जिसको हम लोग प्लेटिनम कहते हैं। और चौथा है आपका ए जी, जिसको हम लोग सिल्वर यानी कि चांदी कहते हैं। आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी अभी जस्ट आपने बताया है कि डोबरेनर ने उत्प्रेरक के रूप में सबसे पहले किस तत्व पे अवलोकन किया था, किस तत्व पे रिसर्च किया था। तो आप सभी कहते हैं कि गुरुजी पीटी पे किया था, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, प्लेटिनम कहते हैं। क्या कहते हैं, प्लेटिनम कहते हैं। तो आप बताओ कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। आप सभी कहेंगे सर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि डोबरेनर त्रिक के प्रथम और तृतीय सदस्य फास्फोरस और एंटीमनी है, इस त्रिक का दूसरा सदस्य है। आपका ऑप्शन दिया हुआ आयोडीन, दूसरा ऑप्शन है सल्फर, तीसरा ऑप्शन है कैल्शियम, चौथा ऑप्शन है आर्सेनिक। आप सभी कहेंगे कि गुरुजी आपने तो अभी जस्ट बताया कि डोबरेनर ने तीन ही तिर्यक के बारे में बताया था, जबकि अगर इस क्वेश्चन की बात की जाए तो ये चौथे तिर्यक की ओर संकेत कर रहा है। तो भाई मेरे आप सभी ध्यान में रखेंगे कि जिस वक्त डोबरेनर रिसर्च कर रहे थे उस वक्त उनको तीन ही तत्वों का ग्रुप मिला था जो कि ट्राइड रूल को फॉलो कर रहा था। और आपका जो ये क्वेश्चन पूछा गया है एक्चुअली ये डोबरेनर के त्रियक नियम पे आधारित है। आप सही रूप से इसको डोबरेनर का ट्राइड नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पे डोबरेनर का ट्राइड क्या होता है, फेल हो जाता है। लेकिन जब क्वेश्चन पूछा गया है तो इसका जरूर कुछ ना कुछ अर्थ निकलता होगा। बिल्कुल अर्थ यही निकलता है कि आपसे इस क्वेश्चन को देख करके ये चेक किया जा रहा है कि आप डोबरेनर के ट्राइड के बारे में कितना समझते हो। आप सभी क्या कहेंगे, हम लोग तो सर बहुत सारा चीज समझते हैं और इसके बारे में समझना क्या है, बस एक छोटा सा रूल है कि डोबरेनर ने बताया था कि अगर तत्वों को उसके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजाया जाए तो जो बीच वाला तत्व का परमाणु द्रव्यमान होगा वो किनारे के दोनों तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत होगा।
क्योंकि हमसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसमें कहा जा रहा है कि डोबरेनर त्रिक के प्रथम और तृतीय सदस्य फास्फोरस और एंटीमनी है। क्या कहा जा रहा है कि डोबरेनर का जो अगर कोई ट्राइड होगा तो उस ट्राइड का जो पहला सदस्य है वो क्या है, फास्फोरस है, और जो तीसरा सदस्य है वो क्या है, तो गुरुजी तीसरा सदस्य एसबी यानी कि एंटीमनी की बात की जा रही है। तो हमसे ये पूछा जा रहा है कि इसका दूसरा सदस्य क्या होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों ही तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का औसत निकाल लेंगे और अपने ऑप्शन में मैच करवा लेंगे कि कौन से तत्व का परमाणु द्रव्यमान जो है इस संख्या यानी कि जो आप यहां से औसत कैलकुलेट करेंगे उसके आसपास या उसके नजदीक है। आप कहेंगे कि गुरुजी अगर हम औसत निकालने की बात करें तो हम सभी कह सकते हैं कि फास्फोरस का एटॉमिक मास 31 होता है, जबकि हमारा जो एंटीमनी है जिसका सिंबल क्या होता है एसबी होता है, इसका एटॉमिक मास कितना होता है, तो इसका एटॉमिक मास 121.76 होता है। कितना होता है, 121.76 होता है। हमको क्या करना है, तो इस दोनों ही का अर्थमेटिक मीन निकाल लेना है यानी कि औसत निकाल लेना है। तो हम लोग क्या कहेंगे कि गुरुजी ये हो जाएगा 121.76 प्लस 31 बटा टू। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आप कहेंगे कि गुरुजी ये हो जाएगा एक सौ बावन पॉइंट सेवन सिक्स बटा टू। जब आप इसको और सॉल्व करेंगे तो आप कहेंगे कि गुरुजी ये 76.38 के समथिंग आएगा। कितना के समथिंग आएगा, 76.38 के समथिंग आएगा। यानी कि यहाँ पे जो आपका दूसरा सदस्य होगा वो क्या होगा, तो गुरुजी उसका जो एटॉमिक मास होगा वो 76.38 के आसपास होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, अपने ऑप्शन में मैच करेंगे कि कौन से तत्व का एटॉमिक मास इतना औसत के आसपास में है। अगर आप ऑप्शन की बात करेंगे तो आप कहेंगे कि गुरुजी पहला ऑप्शन है आयोडीन, और हम सबों को मालूम है कि आयोडीन का एटॉमिक मास कितना होता है, 126 होता है। आप कहेंगे गुरुजी ये तो नहीं होगा। आपका दूसरा ऑप्शन है सल्फर। सल्फर का एटॉमिक मास कितना होता है, आप कहेंगे सर 32 होता है। तो सर ये 32 तो इसके आसपास भी नहीं फटक रहा है। साथ ही आपका तीसरा ऑप्शन क्या है, तीसरा ऑप्शन है कैल्शियम, जिसका एटॉमिक मास कितना होता है, तो आप कहेंगे 40 होता है। ये भी सर इसके आसपास नहीं फटक रहा है। और ये जो हमारा आयोडीन है ये बहुत ज्यादा हो जा रहा है। जबकि अगर आप अपने चौथे ऑप्शन की बात करेंगे, आर्सेनिक की बात करेंगे, तो इसका एटॉमिक मास कितना होता है, तो गुरुजी इसका एटॉमिक मास होता है 74.922। कितना होता है, 74.922। आप क्या कहेंगे कि गुरुजी अगर थोड़ा देर के लिए ये मान लिया जाए कि यहाँ पे डोबरेनर के त्रियक नियम के अनुसार से जो हमारा प्रथम सदस्य फास्फोरस है और तीसरा सदस्य हमारा एंटीमनी है, उस दोनों के परमाणु द्रव्यमान का औसत निकाला जाए तो ये औसत किसके आसपास आ जाती है, तो आर्सेनिक के परमाणु द्रव्यमान के आसपास आ जाती है। तो हम ये कह सकते हैं कि इस बीच में हम लोग किस तत्व को रख सकते हैं, आर्सेनिक को रख सकते हैं। और इसीलिए हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो सर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो मेरे मित्र जब भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन मिले कि प्रथम सदस्य आपका कोई और है और आपका तीसरा सदस्य कोई और है, तो दूसरा सदस्य क्या होगा, आप क्या करेंगे, प्रथम और तृतीय दोनों ही सदस्यों का जो परमाणु द्रव्यमान होगा उसका औसत निकाल लेंगे फिर आपका आंसर आ जाएगा। मेरे मित्र, डॉबरेनर त्रिएक नियम से संबंधित जो आपके ग्रुप डी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे वो आपका टोटल का टोटल छह ही था और आपने डॉबरेनर के त्रिएक नियम के बारे में बेसिक जानकारी को भी समझ लिया, यानी कि आपका डॉबरेनर त्रिएक नियम आज के इस सेशन से पूरी तरह से कंप्लीट होता है। और मेरे समझ से अब आपको डॉबरेनर के ट्राइड रूल से किसी भी तरह का क्वेश्चन दे दिया जाए तो आप उसको हंड्रेड परसेंट सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के एग्जाम रेलेवेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ। मिलते हैं फिर अगले वीडियो सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.